यानी कि जिस कपड़े के अंदर से ना पूरा ऑक्सीजन या उसके अंदर का पूरा वो जल गया होता है और ये बहुत ही ज़बरदस्त होता है आग स्टार्ट करने के लिए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या आप जानते हो कि आज से लगभग 200, 300, 400 साल पहले लोग किस तरह से आग लगाया करते थे या आग जलाया करते थे? क्योंकि उस ज़माने में ना तो कोई मैचेस था या फिर ना कोई लाइटर। चलो आज मैं आपको डेमो देते हुए कोशिश करता हूँ कि मैं दिखा सकूँ आप लोगों को कि किस तरह से उस ज़माने में, जैसे कि अभी आप देख सकते हो, इसी इसी तरह के बियाबान जंगलों में भी उस ज़माने के लोग आग कैसे जलाते थे। दोस्तों, वैसे तो उस ज़माने में बहुत सारे टेक्निक्स थे आग जलाने की, लेकिन सबसे जो इजी तरीका हुआ करता था 200, 250, 300 साल पहले वगैरह, वो था flint और स्टोन की मदद से। flint एक किस्म का पत्थर हुआ करता था जो ग्रेनाइट से थोड़ा सा हार्ड होता था और एक लोहे के टुकड़े से, जैसे कि अभी आप मेरे हाथ में देख सकते हो, एक लोहे का, नॉर्मल लोहे का पीस है जो हार्ड एंड है, यानी कि कोयले में इसको गर्म करके सडनली इसको ऑयल में डुबाया जाता है, जिससे ये हार्ड हो जाता है। हार्ड स्टील कह सकते हो आप इसको, हार्ड स्टील या फिर हार्ड आयरन भी कहा जाता है। दोस्तों, इसमें आग लगाने के लिए आपको चाहिए कुछ स्ट्रॉन्ग पत्थर जो या तो क्वार्ट्स हो या तो Flintstones हो। वैसे कहा जाता है कि साउथ इंडिया में Flintstones नहीं मिलते हैं, लेकिन ज़्यादातर देखा गया है कि जो ये रिवर रॉक्स होते हैं, जो नदी के पास में, जो समंदर के पास में जो गोल साफ पत्थर होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। और यहाँ पे भी कुछ इसी तरह के पत्थर हैं। आइए मैं दिखाता हूँ आपको। हाँ, ओके, ये देखो, ये देखिए, ये पत्थर देखो, साफ पत्थर है ये। और ये एक नॉर्मल लोहे का टुकड़ा जो हार्ड एंड हार्ड किया गया है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, देखो, इससे इसको टकराने से आग जलती है। देख रहे हो, देख रहे हो, ये कोई स्पेशल, कोई भी कुछ भी ये स्पेशल पीस ऑफ इक्विपमेंट नहीं है, ये सिर्फ एक नॉर्मल लोहे का टुकड़ा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो बिना किसी चीज़ के मैं आग लगा के दिखाऊंगा। और आग जलाने के लिए एक और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ हुआ करती थी और वो थी इस डब्बे के अंदर। देखो ये एक नॉर्मल डिब्बा है, मेटल का कैनिस्टर है। इसके अंदर इसके अंदर इसमें एक छोटा सा छेद डाल के चार क्लॉथ बना लिया जाता है। चार क्लॉथ इसको कहते हैं, यानी कि जिस कपड़े के अंदर से ना पूरा ऑक्सीजन या उसके अंदर का पूरा वो जल गया होता है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त होता है आग स्टार्ट करने के लिए। मैं दिखाता हूँ आपको। हो गया, इस तरह का चार क्लॉथ है ये। और इस तरह के चार क्लॉथ को जलाने के लिए उस ज़माने में, यानी कि 300-400 साल पहले लोग देखो पत्थर के पास ऐसे रखते थे कहीं पे भी, यानी कि जहाँ पे स्पार्क उसके ऊपर टच हो जाए, ठीक है। ये देखिए चार क्लॉथ ने आग पकड़ ली, देख रहे हो आप लोग। अब इसके इसको ना, ये एम्बर है, यहाँ पे ऐसा कुछ घास, सूखी हुई घास के अंदर में इस चार क्लॉथ को इस तरह से रख दिया जाता था और फिर हल्का सा फूका जाता था। और ये है देखिए जी, ये जल गई आग। तो तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो, हम लोगों ने बस एक नॉर्मल से पत्थर और एक लोहे की टुकड़े से आग जलाई। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों ये बस एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो था ताकि मैं आप लोगों को ये दिखा सकूं कि 200, 300, 400 साल पहले लोग जंगल बियाबानों के अंदर भी बिना किसी मैचेस या फिर बिना किसी इक्विपमेंट, स्पेशल इक्विपमेंट के इसी तरह से आग लगाया करते थे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों, इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए आप अगर हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और जाते जाते अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और मुझे अपनी दुआओं में याद ज़रूर रखिए। अल्लाह हाफिज़।